नमस्कार दोस्तों, welcome back to MANKUFIN. दोस्तों, आज एक एक्सपायरी खत्म हो चुकी है और कल से नए weekly expiry की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में हमें नए पोजीशन बनाना है, हमने बना भी लिया है और ये वीडियो मैं बना रहा हूँ जिससे आपको भी पोजीशन बनाने में मदद मिले। तो दोस्तों, यहाँ पर हम सबसे पहले bank Nifty का ट्रेंड फाइंड आउट करेंगे कि bank Nifty का ट्रेंड क्या है। और ये आप देख रहे हैं, ये जो पूरा है ये कैंडलस्टिक चार्ट है जैसा कि आप जानते हैं। और यहाँ पर हमने जो है तीन घंटे का टाइम फ्रेम लिया है। तो तीन घंटे के टाइम फ्रेम पर जहाँ हम देख रहे हैं वहाँ पर हमने एक, आप देख सकते हैं कि स्लोप भी हमने एक ट्रेंड लाइन खींचा है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि जब bank Nifty ने एक हाई बनाया था उसके बाद एक लोअर हाई बनाया, तो ये एक साइन था कि bank Nifty में गिरावट आ सकती है या फिर bank Nifty दबाव में रह सकता है। लेकिन आज अगर आप देखें तो bank Nifty ने अपना एक इनिशियल सपोर्ट आज ब्रेक कर दिया और ब्रेक करने के बाद आप देखेंगे कि bank Nifty एक मेजर सपोर्ट के पास अभी ट्रेड कर रहा है, या यूं कहें कि अगर कल मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देता है तो इस लेवल को भी bank Nifty ब्रेक करके नीचे आ जाएगा। और जब इस लेवल को bank Nifty ब्रेक कर देगा तो फर्दर bank Nifty में एक बड़ा मूव डाउन साइड में हमें देखने को मिल सकता है, जो bank Nifty को बयालीस हज़ार छः सौ, बयालीस हज़ार पाँच सौ तक लीड कर सकता है। तो ऐसे में हमें कौन सा ट्रेड लेना चाहिए? चूँकि bank Nifty का जो ट्रेंड है वो डाउन साइड है, तो यहाँ पर हमें किसी भी तरह का कॉल बाय नहीं करना है। कॉल बाय हमें अभी नहीं करना है और ना ही हमें अभी पुट सेल करना है। ठीक है, ना कॉल बाय करना है ना पुट को सेल करना है। तो हमें करना क्या है? हमें करना है कॉल को सेल। अगर हम ऑप्शन सेलर हैं, ऑप्शन राइटर हैं तो कॉल को सेल करके चल सकते हैं, या फिर अगर हम ऑप्शन बायर हैं तो हम पुट को बाय करके चलेंगे। फिलहाल मार्केट से यही संकेत मिल रहा है। देखो, यहाँ कोई भी 100% प्रेडिक्शन नहीं कर सकता है मार्केट में। हम मार्केट में मार्केट की प्राइस मूवमेंट, मार्केट की प्राइस मूवमेंट को देखकर ही मार्केट के आने वाले समय में चाल की अनुमान लगाते हैं। ठीक है, और उसी अनुमान के अकॉर्डिंग जो है हम लोग ट्रेड लेते हैं। तो यहाँ पर हमने आपको बताया कि एज ए सेलर कॉल को सेल करेंगे और एज ए बायर पुट को हम लोग बाय करेंगे।
अब कौन से स्ट्राइक प्राइस पर हमें कॉल को सेल करना है और कौन से स्ट्राइक प्राइस पर हमें पुट को बाई करना चाहिए, ये हम लोग अभी ऑप्शन चैन से हम लोग समझेंगे कि कौन से स्ट्राइक प्राइस पर कॉल या पुट साइड में ट्रेड लेना सही रहेगा। तो फिलहाल हम देख रहे हैं कि यहाँ पर हमारा जो स्पॉट प्राइस है, जो bank Nifty ने आज क्लोजिंग दिया है, वो तैंतालीस हज़ार चार सौ तिरपन पर क्लोजिंग दिया है और bank Nifty का अगला जो सपोर्ट है वो बयालीस हज़ार चार सौ है, या फिर सपोर्ट कहें या फिर डाउन साइड का टारगेट कहें। और ऊपर जो है, ऊपर जो bank Nifty का अभी जो मेजर रेजिस्टेंस है वो चवालीस हज़ार पाँच सौ, चवालीस हज़ार छः सौ है। तो जब तक मार्केट चवालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर नहीं निकलता है तब तक हम लोग किसी भी तरह का लॉन्ग साइड में कोई ट्रेड हम लोग नहीं लेंगे। तो चलिए चलते हैं ऑप्शन चैन पर और वहां से जानने की कोशिश करते हैं कि अगर हम ऑप्शन सेलर हैं तो कौन से स्ट्राइक प्राइस पर हमें कॉल को सेल करके चलना चाहिए, या फिर अगर हम ऑप्शन बायर हैं तो कौन से स्ट्राइक प्राइस पर हमें ऑप्शन बाय करके चलना चाहिए। ये एनएसई का ऑप्शन चैन है जहां पर फ्री में बहुत सारे डाटा उपलब्ध होते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने पहले से ही bank Nifty सिलेक्ट कर रखा है, साथ ही 22 जून की weekly expiry को हमने यहाँ पर सिलेक्ट कर रखा है। तो हम इस वीडियो में weekly expiry की बात कर रहे हैं, इस बात को ध्यान में रखें, किसी भी तरह का कंफ्यूजन ना रखें। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि bank Nifty का ही यहाँ पर ऑप्शन चैन ओपन हो रखा है। इस साइड कॉल है और इस साइड पुट है, ये सारे इस साइड जो है कॉल के प्रीमियम है, कॉल के डाटा है, और राइट साइड में पुट के प्रीमियम और पुट के डाटा है अवेलेबल है, जिसमें आईवी है, वॉल्यूम है, ओपन इंटरेस्ट है, बिड आस्क क्वांटिटी, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। तो अब हम लोग थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके आएंगे और स्क्रॉल करने के बाद हम स्पॉट प्राइस के आसपास के स्ट्राइक प्राइस को थोड़ा चेक करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि हमारा जो बेस्ट स्ट्राइक प्राइस कौन निकल करके आता है जहां पर हमें कॉल को सेल करना चाहिए। तो फिलहाल एज ए सेलर हम ऑप्शन सेल की बात करेंगे यहाँ पर। तो ऑप्शन सेल की बात करने के लिए हमें क्या करना है कि स्ट्राइक प्राइस को ढूंढना है। मैंने आपको वहाँ बताया था कि जो मेजर रेजिस्टेंस है मार्केट का, यानी कि bank Nifty का, वो चवालीस हज़ार पाँच सौ का है। ये रहा चवालीस हज़ार पाँच सौ और ये रहा इसका ओपन इंटरेस्ट। तो ओपन इंटरेस्ट पे आप देखेंगे तो उनहत्तर हज़ार दो सौ अस्सी है, जो काफ़ी बड़ा ओपन इंटरेस्ट है, उनहत्तर हज़ार दो सौ अस्सी करोड़ का, जो आमतौर पर ये कह रहा है कि इतने बड़े ओपन इंटरेस्ट के साथ इस स्ट्राइक प्राइस पर जो ऑप्शन सेलर खड़े हैं वो बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि चवालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर bank Nifty आसानी से निकले। तो अब हम इसकी अब हम इसकी जो है प्रीमियम की बात करें तो इसका इसका प्रीमियम जो है वो तीस रुपया तीस पैसा है। जैसा कि हम लोग जान रहे हैं कि मार्केट जो है फ़िलहाल अभी डाउनफॉल की तरफ बढ़ रहा है। मार्केट का जो संकेत है, bank Nifty का जो संकेत है वो डाउन साइड ज़्यादा दिखाई दे रहा है। तो ऐसे में हमें जो है कॉल को ही सेल करके चलना है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में पहले बताया है। लेकिन यहाँ पर जो है चवालीस हज़ार पाँच सौ एक मेजर रेजिस्टेंस था और यहाँ पर हमें ओपन इंटरेस्ट से भी पता चल रहा है कि एक मेजर रेजिस्टेंस है। तो इसके अलावा भी हम कोई और स्ट्राइक प्राइस चेक करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें जो प्रीमियम है वो थोड़ा कम रिसीव हो रहा है। हमें इतना प्रीमियम रिसीव होना चाहिए कि उस प्रीमियम से अगर 25 को मल्टीप्लाई करें, क्योंकि bank Nifty के एक लॉट साइज में 25 क्वांटिटी होती है, तो कम से कम 2000 का प्रीमियम हमें रिसीव होना चाहिए। तो हमें कितना का प्रीमियम चाहिए, कितना का प्रीमियम चाहिए, तो वो हमें चाहिए पचास रुपये का प्रीमियम चाहिए। तब हम इसमें अगर 25 के लॉट 25 की क्वांटिटी से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें 2000 का प्रीमियम रिसीव हो जाएगा। कहने का मतलब है कि हम लोग बाई करें या सेल करें, एटलीस्ट 2000 का प्रॉफिट होना चाहिए, क्योंकि जब हम bank Nifty को बाई करते हैं तो काफ़ी कम पैसा लगता है, लेकिन जब हम bank Nifty को सेल करने जाते हैं, bank Nifty किसी ऑप्शन को सेल करने जाते हैं, तो एक लाख से सवा लाख तक का कैपिटल हमारा यूज़ होता है। तो उस कंडीशन में हमें कम से कम वीकली बेसिस 1.5% टू 2% का रिटर्न आना चाहिए, तभी हम कहेंगे कि पूरे मंथ में 6% टू 8% का रिटर्न हमने बनाया। तो इतना तो रिटर्न बनाना ही है, क्योंकि हम यहाँ पर इन्वेस्टिंग नहीं, हम ट्रेडिंग कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, तो बिजनेस में 5 से 10% का रिटर्न तो आना ही चाहिए, महीने का इतना हमें टारगेट रखना चाहिए। उसके बाद अगर हम टारगेट रखेंगे 10% का तो 7% तक कमाएंगे, 5% का टारगेट रखेंगे तो 3% तक कमाएंगे। कहने का मतलब है कि हम अपनी पूरी ताकत झोंक देंगे छः पाँच परसेंट से दस परसेंट मंथली अर्निंग के लिए। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि जो प्रीमियम है वो पचास रुपये का यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है और ये है स्ट्राइक प्राइस चवालीस हज़ार तीन सौ का। चवालीस हज़ार तीन सौ के स्ट्राइक प्राइस पर हम कॉल को सेल करके चल सकते हैं और चवालीस हज़ार तीन सौ के नीचे जो एक रेजिस्टेंस मुझे दिखाई दे रहा है वो चवालीस हज़ार के स्ट्राइक प्राइस पर आप देखेंगे तो एक रेजिस्टेंस है जहां पर एक लाख तैंतालीस हज़ार आठ सौ चौहत्तर करोड़ का ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप हुआ है। तो यहाँ पर आप बिल्कुल सेफ हैं, क्योंकि ये जो रेजिस्टेंस है चवालीस हज़ार के लेवल से 300 पॉइंट ऊपर से 300 पॉइंट ऊपर हम कॉल को सेल करने जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ रेजिस्टेंस है तो इतनी आसानी से चवालीस हज़ार के लेवल को bank Nifty नहीं तोड़ेगा। और अगर इसको तोड़ भी देता है तो हमें जो भी लॉस हो रहा होगा उस लॉस से, उस लॉस को लेकर के हम अपने ट्रेड से बाहर हो जाएंगे, क्योंकि ज़्यादा वेट करेंगे तो हमें ज़्यादा लॉस का सामना करना पड़ सकता है। तो हमें क्या करना है कि हमें जो है चवालीस हज़ार तीन सौ के स्ट्राइक प्राइस पर कॉल को सेल करना है। प्रीमियम जो हमें मिल रहा है वो अभी पचास रुपये का ऑलमोस्ट हमें मिल रहा है, तो यहाँ पर हमें दो हज़ार का प्रीमियम रिसीव हो जाएगा। अगर कल मार्केट नीचे खुलता है तो हो सकता है कि इस प्रीमियम में ये प्रीमियम और आपको कम दिखे, तो चवालीस हज़ार तीन सौ से लेकर के चवालीस हज़ार तक के तक में अगर जो भी स्ट्राइक प्राइस पर हमें पचास रुपये का प्रीमियम रिसीव होगा, उस स्ट्राइक प्राइस पर हम कॉल ऑप्शन को सेल करेंगे तो थोड़ा सिक्योर रहेगा, इस बात का ध्यान रखें। तो अब ये तो था हमारा एज ए सेलर। अब हम बात करते हैं एज ए बायर कि हम कि आ, कौन से स्ट्राइक प्राइस पर हमें पुट को बाई करना चाहिए। तो जैसा कि हमने बताया कि bank Nifty का चाल जो है वो अभी डाउन साइड की तरफ है, bank Nifty में थोड़ा दबाव है, bank Nifty में आने वाले दस दिन सात दिन तक दबाव बना रह सकता है। तो ऐसे कंडीशन में हमें पुट को बाई करके चलना चाहिए। तो हमने वहाँ पर आपको बताया था कि bank Nifty का अगला टारगेट डाउन साइड में बयालीस हज़ार पाँच सौ हो सकता है। तो बयालीस हज़ार पाँच सौ पर आप देख सकते हैं कि सैंतालीस रुपये का प्रीमियम हमें पे करना पड़ सकता है। अगर बयालीस हज़ार पाँच सौ के लेवल पर हम bank Nifty को, bank Nifty के पुट ऑप्शन को बाई करते हैं तो सैंतालीस रुपये का प्रीमियम हमें पे करना पड़ सकता है। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि या तो हम सेलर हों या हम बायर हों, हमें दो हज़ार से ज़्यादा का रिस्क नहीं लेना है, इस बात का हमको याद या हमें याद रखना चाहिए। और दो हज़ार से कम का प्रॉफिट भी हमें नहीं लेना है। तो ये दो हज़ार जैसे ही हम ये सैंतालीस रुपये का प्रीमियम पे करेंगे तो हमें करीब करीब दो हज़ार के आसपास का एक्यूरेट वैल्यू आप निकाल लीजिएगा कैलकुलेटर से, तो दो हज़ार के आसपास का हमें प्रीमियम पे करना पड़ेगा। और जैसे ही ये प्रीमियम डबल हो जाता है, सैंतालीस का सौ हो जाए, नब्बे हो जाए, तो हमें क्या करना है, यहाँ से स्क्वायर ऑफ कर देना है। हमें अब ज़्यादा वेट नहीं करना है, क्योंकि थीटा मेल्ट होने का भी हमें बहुत ज़्यादा खामियाजा भुगतना पड़ता है एज ए ऑप्शन बायर। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैंने bank Nifty की डायरेक्शन की बात की, साथ ही रेजिस्टेंस और सपोर्ट की भी बात की, और किस स्ट्राइक प्राइस पर ऑप्शन को सेल करना है या फिर किस स्ट्राइक प्राइस पर ऑप्शन को बाय करना है, इन सारी चीज़ों को इस वीडियो में हमने चर्चा किया और आपको बताने की कोशिश भी की है। तो आशा करता हूं कि इस वीडियो के ज़रिए आपको आने वाले समय में ट्रेड लेने में काफ़ी हेल्प मिलेगा। तो आज इस वीडियो में इतना ही, फिर जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद।